हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग चतुर्थ स्तंभ फोर्थ स्टेट के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। हम लोग जानते हैं कि मीडिया को लोकतंत्र का चतुर्थ स्तंभ कहते हैं, फोर्थ स्टेट कहते हैं। तो फोर्थ स्टेट कहने का, चतुर्थ स्तंभ कहने का अर्थ क्या है, पहली बात। दूसरी बात, इसे चतुर्थ स्तंभ क्यों कहते हैं, इन दोनों बातों को जानना आवश्यक है। तो हम लोग इन दोनों बातों की ही चर्चा करेंगे यहाँ पर। पहली बात, इसे चतुर्थ स्तंभ कहते क्यों हैं? तो लोकतंत्र के तीन स्तंभ हम जानते हैं, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। और प्रेस या मीडिया को चौथा स्तंभ कहते हैं, फोर्थ चतुर्थ स्तंभ कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि प्रेस या मीडिया को पॉलिटिकल फोर्स की तरीके से यूज किया जा सकता है, पॉलिटिकल फोर्स की तरीके से यूज किया जा सकता है, इसलिए इसे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहते हैं। या यूं कहें कि ये पॉलिटिकल फोर्स को प्रभावित भी कर सकता है, इसलिए भी कहलाता है। तो पहली बात कि चतुर्थ स्तंभ का मतलब क्या हुआ, फोर्थ स्टेट का मतलब क्या हुआ, मतलब हुआ, इसका अर्थ हुआ कि यह पॉलिटिकल फोर्स के रूप में यूज हो सकता है। सेकंड थिंग कि क्यों इसको फोर्थ स्टेट कहा जाने लगा। बात 1828 की है और थॉमस बैबिंगटन मैकाले ने इसकी शुरुआत की थी। मैकाले भारत भी आए, आए थे, आप जानते हैं। तो मैकाले ने शुरुआत की थी। हाउस ऑफ कॉमन्स ब्रिटेन का, ब्रिटेन की पार्लियामेंट का लोअर हाउस है और हर हाउस में एक प्रेस गैलरी होती है, मीडिया गैलरी होती है जहां प्रेसकर्मी बैठते हैं। तो उस समय हाउस ऑफ कॉमन्स की जो प्रेस गैलरी थी, हाउस ऑफ कॉमन्स की प्रेस गैलरी को मैकाले ने फोर्थ स्टेट कह करके पुकारा, चौथा स्तंभ कह करके पुकारा। उस पूरी गैलरी को जहां प्रेस कर्मी बैठते हैं, उस पूरी गैलरी को फोर्थ स्टेट कह करके, चौथा स्तंभ कह करके पुकारा। और यहीं से यह परंपरा चल पड़ी कि प्रेस को, मीडिया को चतुर्थ स्तंभ कहा जाने लगा, फोर्थ स्टेट कहा जाने लगा। तो आज भी प्रेस या मीडिया चौथा स्तंभ या फोर्थ स्टेट कहलाता है। तो क्यों कहलाता है, हम लोगों ने इसके बारे में एक संक्षिप्त सी चर्चा की। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you.